हाय एवरीवन सो यार आज Data Structures की वीडियो को कंटिन्यू करते हैं एंड आप लोग को पता होगा यार मैंने stack पढ़ा दिया है। सो, अब जो हम नया Data Structure पढ़ रहे हैं which is called queue ठीक है? सो True Engineer की आप लोग प्लेलिस्ट फॉलो कर लेना लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं ऐड कर रहा हूँ जिसके अंदर पूरा Data Structure मैंने पढ़ाया हुआ है स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक। उसके अलावा Data Structures के Important Questions भी मैंने डिस्कस किए हैं तो आप लोग जाके चेक कर सकते हो True Engineer के अंदर। So first of all queue क्या होता है वो समझते हैं। तो थोड़ा बहुत है सेम आप कह सकते हो, सिमिलर कह सकते हो stack की तरह, बट थोड़ा बहुत चेंज भी है queue में, stack और queue में थोड़ा सा अंतर भी है। तो हम समझते हैं यार दोनों में क्या सिमिलैरिटीज़ हैं एंड क्या डिसिमिलैरिटीज़ हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल stack आपने अभी प्रीवियस वीडियोस के अंदर पढ़ लिया होगा, डिस्कस करते हैं queue को। queue, queue में होता क्या है। So first of all queue का जो नाम है, queue मतलब होती कतार या लाइन, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अगर आप लोग यार कहीं पे भी जाते हो, किसी शॉप पे जाते हो या कहीं रेलवे रिजर्वेशन करवाने जाते हो, ऑफलाइन जाते हो, तो वहाँ पे क्या होता है, काउंटर होता है, ठीक है। काउंटर में क्या होता है, बंदा बैठा होता है, वो लाइन से सभी बंदों को देखेगा। एक बंदा आया आठ बजे, ठीक है, सुबह के आठ बजे, एक आया आठ बज के दस मिनट में, तो उसके बाद ही लगेगा। एक आया साढ़े आठ पे, एक आया नौ पे, एक आया साढ़े नौ पे, एक आया दस पे, तो ये सब लाइन से लगे ना यार, ऐसा नहीं दस वाला सबसे पहले लग जाएगा तो यहाँ पे लड़ाई हो जाएगी, समझ में आ रही बात। सो इसमें जो फर्स्ट में आया है, जो सबसे पहले आया है, उसको सबसे पहले चांस मिलेगा। ये सिनेरियो है queue का। queue के अंदर बेस्ट एग्जांपल ये है कि आप रेलवे रिजर्वेशन या बस रिजर्वेशन या फिर आप मूवी टिकट्स वगैरह खरीदते हो तो वहाँ पे एक queue लगी रहती है। queue मतलब लाइन लगी रहती है, ठीक है। लाइन में पर्सनस खड़े होते हैं, यहाँ पे कुछ एक पर्सन खड़ा है, वो सबसे पहले आया होगा तो that's why उसको सबसे पहले टिकट मिलेगी या जो भी चीज़ है वो मिल जाएगा, ठीक है। एंड सेम फॉर अदर्स, ठीक। तो इस तरीके से queue Data Structure का बेस्ट एग्जाम्पल यही है। ओके, सो मेरे ख्याल से आपको queue Data Structure के बारे में इतना बेसिक आइडिया लग गया। अभी फ़िलहाल stack के बारे में हल्का सा समझते कि stack में हो क्या रहा था। तो stack में क्या हो रहा था कि इस तरीके से अपन stack को डिफाइन कर रहे थे, ठीक है। और stack में सबसे पहले जो अपन ने पुश किया वो सबसे लास्ट में चले जाता था, और ऐसे पुश करते जाते थे करते जाते थे, और अगर अपन पॉप करेंगे तो टॉपेस्ट एलिमेंट पॉप होता था, जो कि एकदम लास्ट में फिल किया है वो एलिमेंट पॉप होता था, ठीक है। तो ये stack में होता था। बट जो लास्ट में अपन ने यहाँ पे पुश किया है queue के केस में, वो लास्ट में ही पॉप होगा, है ना। जो पहले पुश किया था, मतलब ये आठ बजे आया था तो यही सबसे पहले जाएगा, दस बजे वाला पहले नहीं जाएगा, क्योंकि ये लाइन बाय लाइन चलता है queue. समझ में आ रही बात। तो ये थोड़ी बहुत सिमिलैरिटीज़ और डिसिमिलैरिटीज़ हैं जो कि मैंने डिस्कस करी queue Data Structures और stack Data Structures के अंदर। क्लियर है? और अच्छे से डिटेल में समझना stack Data Structures का वीडियो यार आपको True Engineer चैनल के अंदर मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप देख लेना। जस्ट इससे पहले वाली वीडियोस में मैंने कवर कर दिए सारे stack. क्लियर? अब जैसे यार queue के अंदर सेम ऑपरेशंस हैं, जस्ट लाइक stack के अंदर जो थे वही लगभग सेम ऑपरेशंस हैं। अब आपको कई जगह पे क्वेश्चंस मिलेगा पुश पॉप की जगह एन क्यू और डी क्यू पे, ठीक है। पुश पॉप मिल रहा है तो यार ऑब्वियस बात है वो सिमिलर ही चीज़ होगी।
ठीक है, अगर आपको इंसर्ट करना है कोई भी एलिमेंट, जैसे मेरे को थ्री इंसर्ट करना है तो मैं पुश कर दूंगा queue के अंदर, जैसे stack के अंदर पुश किया करते थे सेम आप इसी तरीके कर सकते हो। बट इसका दूसरा नाम भी आप कह सकते हो कि एन queue करना। एन queue का मतलब है इंसर्ट करना। कहाँ इंसर्ट कर रहे हैं अपन? रियर पे। रियर मतलब लास्ट पे या फिर बैक साइड पे या फिर टेल साइड पे, तो उसको कहेंगे अपन इंसर्ट कर रहे हैं, एन queue कर रहे हैं, ठीक है। जैसे मेरे को नाइन्थ नंबर का एलिमेंट इंसर्ट करना है बैक साइड पे, तो उसको कहेंगे हम एन queue कर रहे हैं इस एलिमेंट नाइन को इस queue के अंदर, ठीक है। और मेरे को डिलीट करना है इस फर्स्ट वाले एलिमेंट को या फ्रंट को या हेड को या फर्स्ट वाले एलिमेंट को, तो मैं क्या कहूँगा उसको डी queue कर रहा हूँ मैं। बात समझ में आ रही है? आप पुश पॉप भी कर सकते हो, एन queue डी queue भी कर सकते हो, बात एक ही है। क्लियर है, समझ गए? तो ये आप बता सकते हो। अगर आपसे एन queue और डी queue पूछ रहा है तो फिर आपको उसकी डेफिनेशन देनी पड़ेगी कि एन queue का मतलब क्या होता है कि इंसर्ट कर रहे हैं queue के लास्ट में, क्लियर है। जैसे नाइन को इंसर्ट किया जा रहा है लास्ट में। और डी queue का मतलब क्या है कि अपन यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो अपना फ्रंट एलिमेंट है उसको डिलीट कर रहे हैं, ठीक है, फ्रंट से डिलीट कर रहे हैं, क्योंकि ये क्या हो रहा है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व हो रहा है, मतलब जो पहले आया उसको पहले भगाया जाएगा, उसका काम पहले किया जाएगा, ठीक है। तीन पहले आया तो उसको तीन को उसका काम जो भी होगा वो पहले होगा, ठीक है। ये लेट आया तो उसका काम लेट होगा, इस तरीके से इसमें होता है। stack क्या क्या होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट होता है। तो queue क्या होगा, first in first out, which is F I F O, ठीक है। तो queue को आप किस तरीके से बताओगे कि फर्स्ट इन फर्स्ट आउट है, ओके। सो मेरे ख्याल से इतना पार्ट समझ में आ गया। अब इसके अंदर थोड़े से ऑपरेशन देखते हैं कि यार एन queue से क्या हो रहा है, डी queue से क्या हो रहा है, वो समझते हैं। तो एक बेस्ट एग्जांपल मैंने इस आपको एग्जांपल के अंदर से समझाने का फुल ट्राई किया। तो सबसे पहले यार मैं, मेरे पास पूरा queue खाली पड़ा है। फॉर एग्जांपल queue के अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं है, तो फ्रंट भी मेरा स्टार्टिंग में है, रेयर भी मेरा स्टार्टिंग में, ठीक है, इस तरीके से समझ सकते हो। फिर आपने क्या किया, टेन को एन queue किया। एन queue का मतलब है इंसर्ट करना या पुश करना। तो टेन आ गया भैया अपना यहाँ पे, ठीक है। मान लो यहाँ पे है रेलवे रिजर्वेशन का सिस्टम है, लाइन लगी पड़ी है, सुबह सात बजे क्लोज है सिस्टम, मतलब ये बंद है, तो यहाँ पे कोई नहीं आएगा ना यार, ठीक है। आठ बजे से ये चालू हो गया, मान लो रेलवे से टिकट करवाना चालू हो गया, आठ बजे से ओपन हो गया। तो जो मान लो ये एक बंदा है जिसका नाम है टेन या फिर इसका नाम है ए पर्सन है, ठीक है, वो आ गया एट ए एम। तो एट ए एम पे आ गया तो सबसे पहले लगेगा ना लाइन पे, क्लियर है। तो वो इंसर्ट हुआ इस लाइन के हिसाब से, वो सबसे पहले लग गया, ठीक है। तो टेन क्या हो गया, इंसर्ट हो गया queue के अंदर। ऐसे ही अपना क्या है, एट आ गया, तो एट आ गया, टेन के बाद आया, जस्ट मान लो आठ बजे टेन आया था तो आठ पाँच पे आ गया ये बंदा, ठीक है, तो उसके पीछे लगेगा। फिर ऐसे ही अपन ने एन queue किया, बारह, फिर सोलह, फिर नौ, फिर ट्वेंटी, फिर एटीन। तो इस तरीके से अपन ने क्या कर दिया, एन queue कर दिया।
क्लियर है बात, ठीक है, समझ में आ गई बात। अब जो अपन नेक्स्ट एलिमेंट एन क्यू करेंगे वो यहाँ पे करेंगे ना, तो यही तो चीज़ समझाई थी। एन क्यू का मतलब है कि लास्ट, लास्ट वाला जो एलिमेंट है उसमें इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करें, जो फाइव है वो अपन अब लास्ट में एन क्यू करेंगे तो वो रेयर पे ही जाएगा। तो इस तरीके से आप ये ऑपरेशन के बारे में एक्सप्लेन कर सकते हो। तो अगर आपको कोई बोले कि यार इस queue के अंदर फ्रंट क्या है रेयर क्या है, तो आप समझा सकते हो कि this is your front element and this is your rear element. अगर आप इस एन क्यू फाइव को लिखते हो तो यहाँ पे लिखा नहीं गया, आप लिखो तो एटीन के बाद क्या जाएगा, पाँच आ जाएगा, ठीक है। सो इस तरीके से यार ये क्या हुआ, आपने एन क्यू के सारे ऑपरेशन कर लिए, मतलब इंसर्ट कर लिए queue के अंदर सारे डेटास को। समझ में आई बात। अब जो पहले आया, क्योंकि ये क्या फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो पहले आया वही पहले जाएगा। stack क्या होता था, लास्ट इन फर्स्ट आउट होता, लीफो होता था। ये क्या है, F I F O, FIFO, ठीक है। क्यू क्या है, fifo Data Structures को फॉलो करता है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या जाएगा, टेन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा गया, डी क्यू टेन हो गया, फिर एट जाएगा, फिर ट्वेल्व, फिर सिक्सटीन, फिर नाइन, फिर ट्वेंटी, फिर एटीन। आप ये समझो कि यार ये आठ बजे आया तो इसका काम सबसे पहले होगा, ठीक है। इसका काम ख़त्म होगा तभी इस बंदे का काम स्टार्ट होगा। इसका टिकट, जो भी टिकट सिस्टम से जो अपन समझ रहे हैं, तो इसका टिकट तभी बनेगा जब इस बंदे का टिकट कवर हो जाएगा या क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसने कैश दिया, फिर इसका बारी आ गया, टिकट इसको मिल गया तो ये साइड हो गया, ये क्या हो गया, डी क्यू हो गया, मतलब निकल गया, पॉप हो गया, ठीक है। अब जो फ्रंट में आ गया वो एट आ गया, फिर अब इसका काम होगा एट वाले बंदे का, ठीक है, एंड इसका काम हो जाएगा, फिर इसका होगा, फिर इसका होगा, एंड सेम फॉर अदर्स, ठीक है। तो बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से आप यार queue Data Structures को समझा सकते हो कि queue Data Structures क्या ऑर्डर फॉलो करता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट को करता है। यहाँ पे आप समझा सकते हो कि एन क्यू क्या होता है एंड डी क्यू क्या होता है। For example N Q D Q नहीं पूछा गया तो आप उसकी जगह पे पुश और पॉप बिल्कुल समझा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपको इंजीनियरिंग एग्जाम के अंदर एन क्यू की डेफिनेशन पूछ रहा है तो फिर आपको एन क्यू की डेफिनेशन समझाने की जो रेयर से क्या हो रहा है, इंसर्ट हो रहा है, जो रेयर से एलिमेंट इंसर्ट कर रहे हैं उसको अपन एन क्यू कहेंगे। डी क्यू का मतलब क्या है, जो फ्रंट से एलिमेंट डिलीट हो रहे हैं उसको डी क्यू कहेंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से अगर आपसे कोई एग्जाम में आंसर पूछ रहा है या फिर बोल रहा है डेफिनेशन बताओ एन क्यू डी क्यू की, तो आप इस तरीके से एक्सप्लेन करोगे। अदरवाइज आप पुश पॉप भी समझा दोगे, कोई गलत नहीं होगा, ठीक है। तो यही है भैया queue Data Structures. आगे अपन डिफरेंस थोड़े बहुत पढ़ेंगे stack और queue के बीच के, और इससे जो भी क्वेश्चन बनेंगे उसको एक एक बार समझने का ट्राई करेंगे। सो मैं होप कर रहा हूँ कि आपको queue Data Structures की ये वीडियो, जो बेसिक queue Data Structure की अंडरस्टैंडिंग है, वो समझ में आ गई है। एंड अगर आ गई है तो और बढ़िया है। फिर आप बाकी रिमेनिंग वीडियोस भी पढ़ सकते हो जो कि प्रीवियस टॉपिक जो अपन ने डिस्कस किए, जैसे एरे हो गया, लिंक लिस्ट हो गया, stack हो गया, तो वो सब True Engineer के चैनल के अंदर आपको मिल ही जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। तो आज के लिए इतनी रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय।